इतने दिन हमने क्या पढ़ी थे इतने दिन हमने सवरों की मात्राएं पढ़ी थी आज हम क्या पढ़ेंगे आज हम हिंदी व्यागरण का चेप्टर फरस्ट पढ़ेंगे सवरों की मात्राएं क्यों पढ़ी थी हमने किस कारल पढ़ी थी क्यों पढ़ी थी सवरों की मात्राएं इसलिए पढ़ी थी जिससे क्या हो हमें बुक को रीड करने की प्रेक्टी शोव आज हम क्या पढ़ेगे हिंदी व्यागरण का चेप्टर फस्ट पढ़ेगे क्या पढ़ेगे हिंदी व्यागरण का चेप्टर फस्ट पढ़ेगे जिसका क्या नेम है क्या नेम है जिसका जिसका नेम है हमारी भासा जिसका नेम है हमारी भासा अब आपको सबसे पहले ये जानना है कि भासा कहते है किसको है क्या जानना है भासा कहते है किसको है भासा क्या होती है भासा क्या होती है तो क्या होती है भासा क्या होती है भासा किसे कहते है किसको करते है भासा जब हम अपनी बात दूसरों को समझाते है तथा दूसरों की बात हम कुछ समझते है जब हम अपनी बात दूसरों को समझाते है जब हम अपनी बात किसको समझाते है जब हम अपनी बात अगले को समझाते है जो अगला व्यक्ति हमारे सामने होता है उसको जब हम अपनी बात समझाते है क्या करते हैं अपनी बात को समझाते है जब हम अपनी बात को अगले व्यक्ति को समझाते हैं और अगले व्यक्ति की बात हम कुद समझते हैं अगले व्यक्ति की बात हम स्वे समझते हैं कुद समझते हैं किसके दौरा समझते हैं किसके दौरा समझते हैं भाशा के दौरा समझते हैं जब अगले की बात हम समझते हैं और अपनी बात हम अगले को समझाते हैं किसके द्वारा किसके द्वारा भासा के द्वारा हमारी भासा तो अब हम क्या पढ़ेंगे चेप्टर फर्स्ट पढ़ेंगे हमारी भासा जिसके द्वारा हम अपनी बात हैं दूसरों को समझाते हैं किसा दूसरों के भासा में स्वे समझते हैं भासा हमारी भासा बच्चों पहले चित्र में पहले चित्र ये जो चित्र दिया हुआ है चित्र में नेता जी नेता जी क्या कर रहे हैं इसमें नेता जी इसमें भासर दे रहे हैं क्या कर रहे है नेता जी जिसमें भासर दे रहे हैं क्या कर रहे है भासर दे रहे हैं बच्चों पहले चित्कर में नेता जी मुख से बोल कर भासर केसे देते हैं भासर बोल कर देते हैं तो नेता जी अपनी बात केसे समझा रहे हैं दूसरों को बोलकर समझा रहे हैं केसे समझा रहे हैं बोलकर समझा रहे हैं नेता जी मुख से बोलकर अपनी बात जन्दा तक पहुचा रहे हैं किस तक पहुचा रहे हैं जन्दा तक केसे पहुचा रहे हैं बोलकर पहुचा रहे हैं बच्चो अपरेंट चितर में नेता जी उसे बोलकर अपनी बात जन्दा तर पहुचा रहे हैं और जन्दा उनकी बात को सुनकर समझ रही है और जो जन्दा है वो नेता जी की बात कैसे समझ रही है वो नेता जी की बात को सुनकर समझ रही है नेता जी अपनी बात कैसे समझा रही है नेता जी अपनी बात को बोल कर समझा रही है बोल कर समझा रही है और जन्ता उसको कैसे समझ रही है कैसे समझ रही है सुनकर समझ रही है नेता जी अपनी बात बोल कर जन्ता को समझा रही है दूसरे चितर में दादा जी पत्तर लिख कर अपने मन की बात बता रहे हैं दूसरे चितर में दूसरे चितर में क्या हो रहा है जो ये दादा जी पेठे है क्या कर रहे हैं अपनी बात को पत्तर में लिखकर बता रहे हैं कैसे बता रहे हैं पत्तर में लिखकर बता रहे हैं और पत्तर पाने वाला बच्चा और जिसके पास पत्तर आया वो बच्चा पढ़कर उनकी बात समझ रहा है दादा जी कैसे बता रहे हैं लिखकर बता रहे हैं और बच्चा कैसे समझ रहे हैं उसको पढ़कर समझ रहा है तीसरे चित्र में बच्चा इसारे से अपनी बात दूसरे बच्चे को समझा रहा है तीसरे चितर में बच्चा इसारे से अपनी बात क्या कर रहा है दूसरे बच्चे को समझा रहा है इसारे से कई बार बात इस पस्ट नहीं होती इसारे से क्या नहीं होती है हम अपनी बात बोलकर दूसरों को बच्चे से समझा सकते हैं और अगला सुनकर उसको अच्छे से समझ सकता है हम अपनी बात लिख कर भी क्या कर सकते हैं दूसरों को अच्छे से समझा सकते हैं और अगला पढ़कर उसको अच्छे से समझ सकता है क्या कर सकता है अगला पढ़कर उसको अच्छे से समझ सकता है और तीसरे चितर में बच्चा इसारे से अपनी बाद दूसरे बच्चा को समझा रहा है क्या कर रहा है तीसरे चितर में बच्चा कैसे समझा रहा है दूसरे बच्चे को इसारे से समझा रहा है इसारे से कई बार बातिस पस्ट नहीं होती है कई बार इसारे से क्या नहीं होती है बातिस पस्ट नहीं होती है इसलिए यह बातिस पस्ट नहीं है इसलिए यह क्या नहीं है इसारे दोरा समझाया गया यह बातिस पस्ट क्या नहीं है नहीं है कीस स्प्राइब से नहीं समझाए जा सकता है समझाया नहीं जा सकता भासा के दूरा हम दूसरों को फोल कर अपनी बात समझाते हैं किसके दूरा समझाते हैं भासा के द्वारा भासा के द्वारा हमां दूसरों को खोल कर अपनी बात समझाते हैं और सुनकर दूसरों की बात समझते हैं और दूसरों की बात कैसे समझते हैं सुनकर सुनकर दूसरों की बात समझते हैं केवल मनुस्य ही बोलने और लिगने के लिए वासा का परियोग करता है मनुस्य करता है मनुस्य ही ऐसा प्राणिय है जो वासा का परियोग बोलने और लिगने के में करता है वासा ही मनुस्य को अन्दे प्राणियों से स्रेष्ट बनाती है वासा ही क्या करती है बासा ये एक ऐसा मात्य में जो मनुष्य को स्रेष्ट पराणियों से क्या बनाती है अन्य पराणियों से स्रेष्ट बनाती है क्या बनाती है स्रेष्ट बनाती है बासा ही मनुष्य को अन्य पराणियों से स्रेष्ट बनाती है कौन बनाती है भासा इस परकार एक दूसरे को अपनी बातों तथा भाओं को समझने समझाने के सादन के रूप में भासा का परियोग होता है इस परकार एक दूसरे को अपनी बातों तथा भाओं को समझने तथा समझाने के सादन के रूप में भासा का क्या होता है मनुष्य के भाओ और विचारों के आदान परदान के सादन को ही क्या कहते है मनुष्य के भाओ और विचारों के आदान परदान के सादन को ही हम क्या कहते है भासा कहते हैं मनुष्य के भाओ और विचारों के आदान परदान के सादन को ही हमें भासा कहते हैं भासा की डेफिनेशन क्या होती है मनुष्य के भाओ और विचारों के आदान परदान के सादन को क्या कहेंगे जिसके द्वारा क्या होते हैं मनुस्य के जो विचार है मनुस्य के जो विचार है उसका क्या होता है उसका आदान परदान होता है किसके द्वारा होता है किसके द्वारा होता है भासा के द्वारा होता है मनुस्य के भाव और विचारों का आदान पर्दान किसके द्वारा होता है किसके द्वारा होता है भासा के द्वारा होता है किसके द्वारा होता है भासा के द्वारा होता है मनुस्य के भाव और विचारों के आदान पर्दान के सादन को यह क्या कहते है भासा कहते हैं, क्या कहते हैं, भासा कहते हैं, मनुस्य के भाओ और विचारों क्या दान परदान के सादन कोई आमें, भासा कहते हैं, क्या कहेंगें, भासा मनस्य के भाओ और विचारों के आदान परदान के साधन को या में वासा कहते हैं ओके बचो तो वासा की गवारा मनस्य क्या करता है क्या करता है अपने विचार अपने विचार अपने भाव एक दूसरे को क्या करते हैं एक दूसरे को समझाते हैं जैसे यह जो निताजी है जो क्या कर रहे हैं भासंड देकर अपने विचार परकट कर रहे हैं भासन देकर क्या कर रहे है अपने विचार परकड कर रहे है और किसको समझा रहे है और जनता को समझा रहे है जनता को समझा रहे है जनता को समझा रहे है जो यह नेता जी है यह क्या कर रहे है भासन देकर अपनी बात ही जनता को क्या कर रहे है जनता को समझा रहा है अपनी ब दादा जी है यह दादा जी क्या कर रहे हैं पत्तर को लिखकर पत्तर को लिखकर क्या कर रहे हैं पत्तर को लिखकर अपनी बात बच्चे को समझा रहे हैं क्या कर रहे हैं अपनी बात को बच्चे को समझा रहे हैं इसके द्वारा पत्र के द्वारा पत्र को लिखकर अपनी बात भच्चे को क्या कर रहे हैं? समझा रहे हैं क्या कर रहे हैं? समझा रहे हैं नेता जी भासन के द्वारा और दादा जी पत्र के द्वारा क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं अपनी बात हैं? समझा रहे हैं तो भासा किसे कहते हैं मनुष्य के भाओ और विचारों के आदान पर्दान का जो सादन होता है आदान पर्दान का जो सादन होता है उसी को हम क्या कहते हैं उसी को हमें भाशा कहते हैं मनुष्य के भाओ और विचारों के आदान पर्दान के शादन को हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, भासा कहते हैं, मनुष्ये के वाओ और विचारों के आदान पर्दान के सादन को हमें क्या कहते हैं, भासा कहते हैं, भाशा कहते हैं, तो आज आपको क्या करना है, आज आपको भासा के बारे में अच्छे से जानन आपको अच्छे से जानना है कि भासा किसे कहते हैं भासा क्या होती है भासा के बारे में अच्छे से जानना इसके बारे में अच्छे से पढ़ना और अच्छे से क्या करना है समझना है अच्छे से पढ़ना है और अच्छे से समझना है ओके ओके बच्चो आज आप क्या करोगे भासा के बारे में अच्छे से पढ़ोगे और अच्छे से समझोगे क्या करोगे अच्छे से पढ़ोगे और अच्छे से समझोगे ओके ओके बच्चो आज के लिए तना है काफी है कलम पढ़ेंगे नेक्स्ट टोपिक ओके, थैंक्यू बच्चो